अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले यूज़र के ऑर्डर्स को गेट कर लेंगे और साथ ही में जो फर्स्ट ऑर्डर है या फिर स्पेसिफिक ऑर्डर है उसको भी हमको गेट करना है, क्योंकि हमने क्या किया था पहले सिर्फ जो है ऑर्डर को क्रिएट किया था, लेकिन अब हम क्या कर लेंगे, पहले शुरू यूज़र के ऑर्डर्स को जो है ना गेट कर लेंगे। सो गेट ऑल ऑर्डर्स कर लेते हैं इसको और यहाँ से इसको कट कर देता हूँ। नीचे एक न्यू राउट बनाएंगे, राउटर डॉट गेट, गेट में हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिख लेंगे My Orders, कुछ इस तरीके से इसका एंड पॉइंट कर लेंगे। फिर इस ऑथ हमको चाहिए तो इस ऑथ को इसके बाद में पास करा देंगे। इसके बाद में हमको कंट्रोलर फंक्शन चाहिए, तो हम क्या करेंगे, कंट्रोलर फंक्शन क्रिएट कर लेंगे। नीचे पहले शुरू एक कमेंट बना लेता हूँ, गेट ऑल ऑर्डर्स, या फिर इसको कर लेते हैं साइड में My Orders, और यहाँ पे एक फंक्शन बना लेंगे export const get my orders controller equal to arrow function. यहाँ पे हम एरो फंक्शन बना के छोड़ देंगे। सेव कर लेते हैं इसको और यह है कॉन्स्ट। अब ठीक है, सेव कर लेते हैं इसको। चलते वापस ऑर्डर राउट के अंदर और यहाँ पे इसको ऐड कर देंगे। So get my orders controller, देखिए सजेशन शो करेगा, इस पर क्लिक करिए, ऑटोमेटिकली ये इंपोर्ट हो जाएगा। देख सकते हैं get my orders controller. Save कर लेते हैं इसको। सेव करने के बाद आपको क्या करना है, वापस जाना है इस फंक्शन में और इस फंक्शन को हम कर देंगे एसिंक फंक्शन, और ये कॉलबैक फंक्शन है इसीलिए रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स इसमें भी हम रिसीव करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे ट्राई कैच ब्लॉक का इस्तेमाल करेंगे। कैच में आप same as it is copy paste कर सकते हैं, तो इसी को मैं क्या करता हूँ, यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और इसके अंदर इसको पेस्ट करेंगे। क्रिएट ऑर्डर API के बदले हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको कर देंगे My Orders API, और ये पी हो गया, इसको कट कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमारा कैच का रिस्पॉन्स रहेगा, सिर्फ कॉपी पेस्ट किया हमने। ट्राई के अंदर हमको क्या करना है, यहाँ पर ऑर्डर्स को फाइंड करना है। तो फाइंड ऑर्डर किस बेस पे हम फाइंड करेंगे, अगर आप ऑर्डर मॉडल देखेंगे तो अपने पास देखिए यूज़र है और यूज़र की आईडी है, तो इसके बेस पे हम क्या कर सकते हैं, सारे ऑर्डर्स को जो है फाइंड कर सकते हैं। कैसे करेंगे, चलते वापस ऑर्डर कंट्रोलर के अंदर और एक वेरिएबल बना लेता हूँ सबसे पहले, कॉन्स्ट ऑर्डर्स इक्वल टू, फिर हम यहाँ पर अवेट करेंगे, फिर हमारे पास है ऑर्डर मॉडल और इसमें हम क्या करेंगे, फाइंड फंक्शन का इस्तेमाल करेंगे और यूज़र के बेस पे हम क्या करेंगे, इसको फाइंड कर लेंगे। सो यूज़र, और जैसे आप लॉगिन करते हैं ना तो हमारे पास रिक्वेस्ट के अंदर यूज़र आ जाता है और फिर उसके अंदर जो अंडरस्कोर आईडी की फील्ड है तो इससे हम क्या करेंगे, इसको क्रॉस चेक कर लेंगे। मैं एक बार आपको डेटाबेस बता देता हूँ, MongoDB compass open कर लेता हूँ और क्लाउड कनेक्शन से जो है यहाँ पर कनेक्शन स्टैब्लिश कर लेता हूँ। उसके बाद में हमारे डेटाबेस का नाम है RN e-commerce और यहाँ पर देखिए ऑर्डर्स है। ऑर्डर्स के अंदर अगर आप नोटिस करेंगे तो यहाँ पर यूज़र की ऑब्जेक्ट आईडी है, तो हम क्या कर रहे हैं, इसके बेस पे जो है यूज़र के सारे ऑर्डर्स को फाइंड करने वाले हैं। तो जैसे हमको यहाँ पर ऑर्डर्स मिल जाएंगे, आप वैलिडेशन भी परफॉर्म कर सकते हैं, जैसे कि if Not orders, अगर हमको ऑर्डर्स नहीं मिलते तब क्या करो, यहीं से जो इसको रिटर्न कर दो with response res dot status, status of 404। फिर सेंड फंक्शन, सेंड के अंदर हम क्या करेंगे, सक्सेस को कर देंगे यहाँ पे फॉल्स। उसके बाद में मैसेज भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, जैसे कि नो ऑर्डर फाउंड, ये वाला मैसेज भी आप ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेते हैं इसको। अब ठीक है, अगर सब कुछ सही रहता है, अगर हमको ऑर्डर्स मिल जाते हैं तब हम क्या करेंगे, सक्सेस केस यहाँ पर हैंडल करेंगे। तो रिस्पॉन्स हम सेंड कर देंगे विथ 200 और फिर सेंड फंक्शन का इस्तेमाल करेंगे। इसमें हमको सक्सेस कर देना है ट्रू। उसके बाद में मैसेज भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो मैंने देखा मैसेज your order data. उसके बाद में लेंथ भी आप बता सकते हैं, जैसे कि टोटल डैश या फिर टोटल ऑर्डर्स कुछ इस तरीके से कर लेता हूँ। और जो भी अपने पास ऑर्डर्स मिल रहे हैं ना, इसकी लेंथ हम यहाँ पर बता सकते हैं। सो ऑर्डर्स डॉट लेंथ। उसके बाद में हम क्या करेंगे, जो भी ऑर्डर थे ना उसको एज it is यहाँ पर पास करा देंगे। सेव कर लेते हैं इसको। तो यहाँ पर हमारा कंट्रोलर फंक्शन भी बन चुका है। छोटा सा फंक्शन है, ज़्यादा इसमें कुछ है नहीं। इसमें हम क्या कर रहे हैं, सिंपली जो है सारे ऑर्डर्स को फाइंड कर रहे हैं यूज़र की आईडी के बेस पे। अभी फिलहाल हमारे पास सिर्फ एक है, तो सिर्फ एक ही ऑर्डर शो करेगा। तो चलते वापस पोस्टमैन के अंदर और एक न्यू टैब बना लेता हूँ और प्रीवियस वाला मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी, और यहाँ पे हम इसको पेस्ट कर लेंगे। और क्रिएट के बदले अपने पास है माई डैश ऑर्डर, ऑर्डर है, ऑर्डर से एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं, ऑर्डर राउट्स, और इसमें ऑर्डर्स है। ओके, सो इसको भी हम क्या करेंगे, ऑर्डर्स कर लेंगे। अब ठीक है, मेथड अपना गेट ही है और सर्वर को भी रन कर देता हूँ मैं। सो आप क्या करें, पहले शुरू सर्वर को रन कर दे, टर्मिनल, न्यू टर्मिनल। उसके बाद में सर्वर डायरेक्टरी के अंदर स्विच हो जाता हूँ, cd server, फिर npm run server, इतना लिख के एंटर प्रेस करिए। और यहाँ पर एरर भी है, देखिए गेट my order controller में गेट my order, क्या नाम लिखा था अपन ने इसका, गेट my order, ये तो सेम है ना, डबल डबल इंपोर्ट हो गया, एक बार चेक कर लेते हैं। नहीं, ये तो बराबर है, फिर से मैं देख लेता हूँ, गेट my orders controller, ये तो ठीक ठाक लग रहा है। कॉपी this one, यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ उसको। ठीक है, वहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हो गया I think कहीं पर, तो चलिए अब फिक्स हो गया हो, सेव कर लेते हैं इसको। चलते हैं वापस पोस्टमैन में। अब मैं यहाँ पर अगर सेंड पर क्लिक करता हूँ तो मुझे यहाँ पर ऑर्डर्स शो होने चाहिए। सेंड पर मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए सक्सेस ट्रू, और यहाँ पर टोटल एक ही ऑर्डर अपने पास, तो बराबर काउंट भी शो कर रहा है। और फिर ऑर्डर्स का एरे है, इसमें हमारे पास देखिए एक ऑब्जेक्ट है, यानी काफ़ी कुछ डेटा है ऑर्डर से रिलेटेड यहाँ पर इसके अंदर डेटा है। तो सक्सेसफुली my orders का पेज तो बराबर से काम कर रहा है, यानी एपीआई बराबर से काम कर रहा है। अब इसको हम जब फ्रंट एंड पे भी डिस्प्ले करा सकते हैं, जहां पर भी आपको कराना है आप करा सकते हैं। इसके साथ में आप क्या कर सकते हैं, और स्पेसिफिक यानी सिंगल ऑर्डर को भी गेट कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास इसमें आईडी है, देख सकते हैं आप, ये है ऑर्डर आईडी। तो उसके बेस पे आप क्या कर सकते हैं, सिंगल ऑर्डर को भी गेट कर सकते हैं। तो उसके लिए हम क्या कर लेंगे, एक न्यू राउट बना लेंगे। और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसी को कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, कॉपी पेस्ट।
और यहाँ पे हम क्या करेंगे, गेट सिंगल ऑर्डर, और डिटेल्स भी कर लेता हूँ स्पेसिफिक my orders, और उसके बाद में डायनामिक आईडी कर लेता हूँ उसको। और यहाँ पे इजॉथ हमको लगेगा और कंट्रोलर न्यू बनाना पड़ेगा। सो नीचे हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक और कमेंट बना लेंगे, गेट सिंगल ऑर्डर इन्फो या फिर डिटेल्स, जो भी आपको लिखना है आप लिख सकते हैं। यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक न्यू फंक्शन बनाएंगे, export const get single order details controller। काफ़ी बड़ा नाम हो रहा है इसका, शॉर्टकट में कुछ और लिखना पड़ेगा, जैसे कि सिंगल ऑर्डर डिटेल्स कर लेता हूँ इसको, controller equal to empty arrow function. Save कर लेते हैं इसको, और इसको हम क्या करेंगे, इंपोर्ट कर देंगे। यहाँ पर my orders के बदले हम कर देंगे इसको single order details controller. Suggestion आपको शो करेंगे, इस पर क्लिक करिए, ऑटोमेटिकली ये इंपोर्ट हो जाएगा। सेव कर लेते हैं इसको। तो अभी कोई भी एरर नहीं है अपने पास, देख सकते हैं आप सक्सेसफुली हमारा सर्वर रन हो रहा है। चलते वापस ऑर्डर कंट्रोलर के अंदर, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको एसिंक कर लेंगे, async arrow function, callback function है, इसीलिए रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स इसमें भी रिसीव करेंगे। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, अगेन ट्राई कैच ब्लॉक का इस्तेमाल कर लेंगे। So try catch block, catch के अंदर आप एज it is इसको कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, या फिर मैं क्या करता हूँ, प्रोडक्ट कंट्रोलर को ओपन करता हूँ और उसमें जो हमारे पास कास्ट ऑब्जेक्ट था ना, कास्ट एरर था ना, वो वाला भी हमको चाहिए, इसीलिए जो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। आप कोई भी कॉपी कर सकते हैं, बहुत सी जगह हमने इसको यूज़ किया हुआ है। सो इसी को मैं क्या करता हूँ, कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ ऑर्डर कंट्रोलर के अंदर। सो इस कैच के अंदर पेस्ट, इसके अंदर देखिए हमारे पास कास्ट एरर है, क्योंकि हम यहाँ पर ऑब्जेक्ट आईडी भी यूज़ कर रहे हैं ना, तो अगर कास्ट एरर आता है तो इनवैलिड आईडी का एरर आपको देखने मिल जाएगा। इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी हमको फाइंड करना है ऑर्डर्स को। सो उसको भी एक वेरिएबल के अंदर स्टोर कर देंगे, कॉन्स्ट ऑर्डर इक्वल टू, फिर अवेट करेंगे, फिर उसके बाद में हम ऑर्डर मॉडल का इस्तेमाल करेंगे और यहाँ पे फाइंड बाय आईडी का इस्तेमाल कर लेंगे, फाइंड बाय आईडी। और इसके अंदर हम क्या करेंगे, रिक्वेस्ट में से जो है ना पैराम्स में से हमारे पास आने वाला है। सो यहाँ पे request.params.id, क्योंकि हम क्या करने वाले हैं, यूआरएल में देखिए डायनेमिक आईडी रहेंगी, तो इसके बेस पे हम क्या करने वाले हैं, सिंगल प्रोडक्ट को डिस्प्ले कराएंगे। सो प्रोडक्ट का काम हो गया, इसको कट कर लेता हूँ वरना कंफ्यूजन होगा थोड़ा सा। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, वैलिडेशन भी परफॉर्म कर लेंगे। तो वैलिडेशन if not order, अगर हमको ऑर्डर नहीं मिलता है तब क्या करो, यहीं से रिटर्न हो जाओ with response res dot status, status of 404, that means not found, और ये है पैरेंथेसिस में 404। उसके बाद में सेंड फंक्शन, सेंड के अंदर हम क्या करेंगे, सक्सेस कर देंगे फॉल्स। उसके बाद में मैसेज यहाँ पे ऐड कर देंगे नो ऑर्डर फाउंड, ये मैसेज हम ऐड कर देंगे।
और अगर हमको सही में ऑर्डर मिलता है तब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है चेक कर लेंगे इसको। कैसे चेक करेंगे, बहुत सिंपल है, ऑलरेडी तो हमने इसको फाइंड करके रखा है ना यहाँ पर, तो डायरेक्ट हम रिस्पॉन्स सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं रिस्पॉन्स सेंड कर देता हूँ res dot status status of 200। फिर उसके बाद में हम यहाँ पर सेंड फंक्शन का इस्तेमाल करेंगे। सो सेंड फंक्शन सक्सेस कर देंगे यहाँ पे हम ट्रू, और थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेता हूँ। उसके बाद में मैसेज यहाँ पर मैं ऐड कर देता हूँ your order fetched, और उसके बाद में जो भी ऑर्डर है इसको एज it is मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ, यानी पास करा रहा हूँ। जो भी ऑर्डर मिलता है उसकी डिटेल्स हम यहाँ पर सेंड करा देंगे। सेव कर लेंगे इसको, और इसको भी हम क्या करेंगे, टेस्ट कर लेंगे। तो चलते पोस्टमैन टूल में, और यहाँ पे एक और न्यू टैब बना लेता हूँ, और प्रीवियस वाले को मैं कॉपी कर लेता हूँ। My orders तक सेम है, तो इसको मैं यहाँ से कॉपी करके पेस्ट कर लेता हूँ। मेथड सेम है। उसके बाद में हमको डायनेमिक आईडी ऐड करना है। तो आईडी कहाँ से गेट करेंगे, आप कोई भी ऑर्डर आईडी, जैसे कि हम गेट कर रहे हैं ना सारे ऑर्डर्स को, देखिए कहाँ पर गेट कर रहे हैं, तो यहाँ पे जो अंडरस्कोर आईडी की फील्ड है इसको कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर लेता हूँ और सेंड पर क्लिक करेंगे। तो देखिए सेम रिजल्ट हमको देखने मिल रहा है, क्योंकि इस यूज़र से हमारे पास सिर्फ एक ही ऑर्डर है। तो यहाँ पे देखिए मैसेज भी आपको दिख रहा होगा your order fetched, और उसके बाद में ऑर्डर की डिटेल। तो इसको आप फर्दर जो है क्लाइंट पे डिस्प्ले करा सकते हैं, लेकिन ये परफेक्टली यहाँ पर काम कर रहा है।